Hello everyone, welcome to my channel. कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो आज मैं घर और किचन से रिलेटेड कुछ ऐसे टिप्स लेकर आई हूँ जो आपकी डेली लाइफ में बहुत काम आएंगे। साथ में दिवाली से रिलेटेड कुछ ऐसे टिप्स हैं जो आपको बहुत पसंद आने वाली है और हेल्पफुल भी है। तो प्लीज़ वीडियो को पूरा देखिएगा, अच्छी लगे तो लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर दीजिएगा। आज का पहला टिप्स है चावल को लेकर। कई घरों में डेली चावल बनते हैं या फिर घर में छोटे बच्चे हैं तो बच्चों को दाल चावल खाना बहुत पसंद होती है, तो जिसकी वजह से हम अधिक क्वांटिटी में चावल स्टोर करके घर में रखते हैं। पर इससे क्या होता है कि एक दो महीने बाद जब मार्केट से लेकर आते हैं तब तो चावल अच्छी होती है, पर एक दो महीने में उसमें कीड़े लगने लगते हैं या फिर घुन लग जाती है। वो चावल का स्वाद बिगड़ जाती है जब हम बनाते हैं तो। या फिर कई बार ऐसा होता है कि हम चाहे कितने अच्छे से धो लें चावल को, फिर भी एक दो घुन रह जाते हैं। पकाने के बाद अगर घुन दिख गया तो फिर वो चावल वेस्ट हो जाती है, कोई खाना नहीं चाहता है। तो ऐसा क्या करें जिससे कि चावल में कीड़े ना लगे? तो आप ले लें तेज़पत्ता, जो कि हम सभी अपने किचन में रखते हैं, मसाले में जैसे सब्जी बनाते हैं तो उसमें भी रखते हैं। तो तेज़पत्ता कई सारे ले लीजिए और उसके बीच में रख दीजिए। बड़ी वाली तेज़पत्ता है तो तीन से चार ले लीजिए, छोटी वाली है तो आप पाँच छः ले सकते हैं और चावल के बीच में रख के ऊपर से चावल से कवर कर दीजिए। इससे आप देखेंगे कि कीड़ा या फिर घुन बिल्कुल भी नहीं लगेगी, क्योंकि तेज़पत्ता की जो स्मेल है, जो खुशबू है, वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग होती है। और अगर चावल में इसकी खुशबू आ जाती है तो जब आप बनाएंगे तो बनाने के बाद भी चावल का स्वाद बढ़ जाती है। बहुत ही बढ़िया टिप्स है, ट्राई करके ज़रूर देखिएगा। अगले टिप्स के लिए हमें चाहिए एक छोटी सी कटोरी और इसमें रखना है एक चौथाई चम्मच जितना बेकिंग सोडा, जिसे मीठा सोडा बोलते हैं, खाने में इस्तेमाल करते हैं। तो एक चौथाई चम्मच ले लेना है और अब लेना है आधा नींबू का जूस। तो आधा नींबू को काट के और मैं इसमें जूस अच्छे से निचोड़ देती हूँ। आप देख सकते हैं बबल्स उठ रहे हैं। हम लेडीज जब बर्तन धोते हैं या फिर मसाला छौंकते हैं तो हाथ में गंदगी आ ही जाती है और अगर नेल्स बड़े बड़े रखे हैं तो आप देखेंगे कि उसमें बहुत ज़्यादा कालापन बैठ जाती है। जैसे हम कढ़ाई या फिर तवा जो बहुत ज़्यादा काले हो जाते हैं और उसको क्लीन करते हैं तो उसमें गंदगी फंस जाती है, देखने में भी अच्छा नहीं लगता है, या फिर मसाले की स्मेल आती है। तो इसको समय समय पे ज़रूर क्लीनिंग करनी चाहिए। साथ में अगर हम नाखून बड़े रख रहे हैं तो उसमें अगर गंदगी फंसेगी तो हम बीमार पड़ेंगे और देखने में भी अच्छा नहीं लगता है। तो इसकी क्लीनिंग आप इस तरह से कर सकते हैं। अगर ईयरबड है तो वो ले लीजिए, नहीं तो टूथपिक में ही कॉटन अच्छे से लगा के और इस सॉल्यूशन को लगा के इस तरह से नेल्स को क्लीन कर सकते हैं। हाथ पैर के नेल्स को इस तरह से क्लीन करेंगे तो आप देखेंगे बहुत अच्छे से साफ़ हो जाती है, एकदम चमक जाती है। बहुत ही बढ़िया तरीका है। तो मैं लगा ली हूँ और दो तीन मिनट के लिए आप चाहे तो छोड़ भी सकते हैं और उसके बाद हाथ को अच्छे से धो लीजिए तो नेल्स बहुत ही अच्छे से क्लीन हो जाते हैं। अगर बड़ी बड़ी नेल्स रखते हैं तो इसे समय समय पर हमें साफ ज़रूर करना चाहिए। अगला टिप्स है चश्मे की क्लीनिंग को लेकर। आजकल हर दूसरे इंसान की आईसाइट वीक हो रही है और वो चश्मा पहनते ही हैं, लेकिन इस चश्मे को अगर आप सही तरीके से नहीं क्लीन करते हैं तो स्क्रैचेस आ जाते हैं। तो कई बार होता है कि चश्मा क्लीन करने के लिए जो कपड़ा दिया हुआ रहता है वो गुम हो जाती है, तो हम किस तरीके से क्लीन करें, क्योंकि और कपड़ों से अगर क्लीन करते हैं तो स्क्रैचेस आ जाते हैं, फिर वो चश्मा बेकार हो जाती है। तो आप ले लें थोड़ा सा वैसलीन और बिल्कुल थोड़ा सा लेना है और लेना है कोलगेट पेस्ट। तो कोलगेट पेस्ट थोड़ा ज़्यादा लीजिएगा और वाइट वाली ही लेना है और दोनों को अच्छे से मिक्स कर लेना है। मिक्स करने के बाद हम कॉटन की मदद से इसको क्लीन करेंगे। थोड़ा सा हमें पहले इसको लगा लेना है इस तरह से अच्छे से, और लगाने के बाद फिर कॉटन ले लेंगे और कॉटन की मदद से इसे हमें पोंछ लेना है। आप फ्रेम पर भी इस तरह से क्लीनिंग कर सकते हैं, बहुत अच्छे से चश्मा क्लीन हो जाती है। आप देखेंगे एकदम नए जैसे हो जाते हैं और स्क्रैचेस भी नहीं आते हैं। तो ये बहुत ही बढ़िया तरीका है। तो एक बार तो आप कॉटन लेके इस तरह से पोंछ लीजिए, फिर दूसरा कॉटन लेके और दोबारा से साफ़ कर लेना है। लेकिन ध्यान रखिएगा कि वैसलीन ज़्यादा नहीं लीजिएगा, नहीं तो चिपचिपाहट आ जाएगी इस पर। तो ये बहुत ही बढ़िया तरीका है, आप देख सकते हैं मैं साफ़ कर ली हूँ, एकदम नए जैसा हो गया है। तो कैसा लगा आपको ये टिप्स कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, अच्छी लगी हो तो शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। अगला टिप्स है दिवाली को लेकर। दिवाली में तो हम सभी दिए जलाते ही हैं और उसके लिए मार्केट से हम दिए की बत्ती लेकर आते हैं, चाहे वो लंबी वाली बत्ती हो या फिर फूल वाली बत्ती हो। कई लोग अखंड जोत भी जलाते हैं। अखंड दिया जलाना बहुत ही शुभ माना जाता है। तो जैसे कोई त्यौहार है, कोई भी फेस्टिवल में अखंड दिया जलाते हैं तो उसकी जोत बत्ती भी मार्केट से लेकर आते हैं जो बहुत महंगी आती है। तो क्यों ना घर पर ही अखंड बत्ती बनाया जाए। तो इसके लिए दो लोगों की ज़रूरत होती है। जब हम दिया बांटते हैं तो उसमें दो लोगों की ज़रूरत होती है, लेकिन ये जो तरीका मैं बता रही हूँ इसमें आपको किसी की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आप अकेले ही दिया की बत्ती तैयार कर सकते हैं। तो आप ले लें चूड़ी, तो नई चूड़ी हो तो ज़्यादा बेहतर है क्योंकि यूज़ किया हुआ चूड़ी नहीं लेना चाहिए। पूजा के लिए हम बत्ती तैयार करें तो, तो नया चूड़ी लेने के बाद इसमें इस तरह से आप बांध दीजिए जो धागा होता है, और उसके बाद इस तरह से आप जितना भी लंबा बत्ती बनाना है आप तोड़ लीजिए धागा को और बांध के, और फिर इस तरह से आपको दिया की बत्ती बांट लेने हैं। और बांट के जितनी बड़ी रखनी है बत्ती उतना आप रख लीजिए। ये बहुत ही बढ़िया तरीका है, इससे किसी की हेल्प की ज़रूरत नहीं पड़ती है। ऐसे हमें हेल्प की ज़रूरत होती है कि कोई एक पकड़ता है तभी दिया की बत्ती बांट सकते हैं। और इसकी बत्ती इसलिए बनाते हैं क्योंकि ये बहुत ही कम जलती है और काफ़ी देर तक जलती है। तो ये बहुत ही बढ़िया तरीका है। दूसरा तरीका बता देती हूँ, रुई की बत्ती बनाने के कई तरीके वैसे मैंने शेयर किया है। अगर आपने मेरी पिछली वीडियो नहीं देखी है तो मैं फिर से आपके साथ शेयर कर देती हूँ, क्योंकि अभी दिवाली आ रही है और दिवाली में हर कोई दिया तो लगाते ही हैं, दिया जलाते हैं, तो क्यों ना इस दिवाली घर पर खुद अपने हाथों से दिया की बत्ती बनाई जाए। तो आप ले लें थोड़ा सा दूध, दूध की जगह पे पानी भी ले सकते हैं।
और कॉटन ले लेना है। बिल्कुल थोड़े से कॉटन में आप बहुत सारी बत्ती बना सकते हैं। तो कई तरीके बता देती हूँ। एक तो आप क्या करें, थोड़ा सा कॉटन लेके और रोल कर ले और उसके बाद फिर दूसरा कॉटन लीजिए और इस तरह से फैला के उसके बीच में कॉटन को रख देना है। और कॉटन रखने के बाद इसको इकट्ठा कर लीजिए और इकट्ठा करने के बाद थोड़ा सा कॉटन ऊपर लेके और दूध की मदद से हमें इसको इस तरह से लपेट लेना है। बहुत ही बढ़िया एकदम चोंच बन जाती है। और ये जो बत्ती बनती है ना, ये इधर उधर लुढ़कती भी नहीं है। तेल या घी डाल के जब आप दिया जलाएंगे तो ये बहुत अच्छे से जलती है, इसकी जोत बहुत ही तेज़ होती है। दूसरा तरीका बता देती हूँ कि आप ऐसे ही बस उसको हल्का सा फैला लीजिए, थोड़ा सा कॉटन लेके, और दोनों तरफ से इस तरह से चोंच बना लेने हैं और फिर इसको इकट्ठा कर लेना है और इकट्ठा करके और फिर दूध की मदद से इसको लपेट लेना है। ये बहुत ही अच्छी बत्ती बनती है और एक ही दिया लगाएंगे तो इतनी अच्छी रोशनी देगी। और मोटी बत्ती बनती है तो जिस वजह से तेल में या घी में आप जब दिया जलाएंगे तो इसकी बत्ती इधर उधर गिरेगी नहीं। जो मार्केट से लेकर आते हैं ना, वो इतनी हल्की बत्ती होती है क्योंकि उसमें कॉटन बहुत ही कम होता है, तो जिस वजह से वो बत्ती इधर उधर लुढ़क जाती है और जोत बुझ जाते हैं। एक बहुत ही आसान तरीका बता देती हूँ कि आप ले लें थोड़ा सा कॉटन और कॉटन को फैला लेना है और फैलाने के बाद बस थोड़ा सा ही फैलाइए और उसके बाद उसको इकट्ठा कर लीजिए और इकट्ठा करने के बाद दूध की मदद से उसको हमें लपेट लेना है, टर्न कर लेना है अच्छे से। और आप देखेंगे एक सेकंड में एक बत्ती बनके तैयार हो जाती है। बहुत ही बढ़िया तरीका है। आप थोड़े से रुई में, थोड़े से कॉटन में बहुत सारी फूल बत्ती या फिर लंबी बत्ती बना सकते हैं घर पर ही फटाफट। और खुद के बनाए हुए आप बत्ती से जब दिए जलाएंगे तो आपको बहुत ही अच्छा लगेगा। हम जब खुद अपने हाथों से कुछ क्रिएटिविटी करते हैं और फिर यूज़ करते हैं तो अच्छा लगता है। तो आज के टिप्स आपको कैसे लगे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। Bye bye, take care.